आप सभी को नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएँ। और आज जो हम ये केक बना रहे हैं, इसमें फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बहुत सारा कुछ सिखाने वाली हूँ। जो हमारा फ्लावर होता है, रोज़ फ्लावर, उस पर डबल शेड कैसे आती है वो भी सिखाऊँगी। और लावा कप केक कैसे बनते हैं वो भी इसी विडियो में, जी हाँ वो भी इसी विडियो में सिखाऊँगी। मतलब इतनी सारी डिटेलिंग मैं बताने वाली हूँ आप लोगों को इस एक ही केक में। तो अगर आप लोगों ने केक पूरा नहीं देखा तो आपका मिस हो जाएगा और छूट जाएगा, तो आपको सब कुछ नहीं आएगा। तो देखिए केक आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, पूरा कंप्लीट केक समझने के लिए। तो देखिए ये हमने साथ के साथ कट भी कर दिया है, तो टाइम भी वेस्ट नहीं कर रहे हैं, बातें भी करते जा रहे हैं। और ये मैं इसको मॉइस्ट कर रही हूँ और मॉइस्ट करने के लिए मैंने ने यहाँ पे लिया है चॉकलेट सिरप, और चॉकलेट सिरप से मैं इसको मॉइस्ट कर रही हूँ। अभी हम इस पर डालेंगे क्रीम, और ये देखिए बीच में इसको ज़रूर कर लीजिएगा सेंटर में। आ, मैंने भी थोड़ा देखा कि साइड में था, लेकिन फिर मैंने सेंटर में कर दिया। तो पाइपिंग बैग से क्या होता है, बिल्कुल भी क्रीम वेस्ट नहीं होती है और बिल्कुल अच्छे से इसमें क्रीम लग जाती है। और हाँ, रोज़ कैसे बनाना है वो भी बना के दिखाऊंगी आप लोगों को, तो जाइएगा नहीं बिल्कुल भी। और हाँ, अभी तक अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटे के बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप लोग लुत्फ़ तो उठा सको, वीडियो का एंजॉय कर सको। और क्या है, अभी मतलब वीडियो को लाइक और शेयर तो ज़रूर कर देना। तो देखिए ये हमने गनाश डाल दिया है क्रीम लगाने के बाद, और ये मैं चोको चिप्स डाल रही हूँ। अगर आप लोग चाहें यहाँ पे चोको चिप्स की जगह चॉकलेट ग्रेड करके भी आप लोग डाल सकते हो, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। जो मतलब चॉकलेट लवर हैं उनको ये सब बातों का पता है, तो और वो चॉकलेट के सिवा दूसरा केक भी पसंद नहीं करते हैं। और ये देखिए अभी इसको भी मैं सेकंड लेयर को भी ऐसे ही मॉइस्ट कर रही हूँ हमारी चॉकलेट सिरप से। और चॉकलेट सिरप कैसे बनाई ये भी चलिए बता देती हूँ मैं। मैंने थोड़ा सा ज़रा सा चीनी डाली, एक चम्मच एक गिलास पानी में, और थोड़ी सी जो हमने गनाश बना रखा है उसको ऐड किया और मिक्स किया और चॉकलेट सिरप बन के तैयार हो गया। और हाँ, पाइपिंग बैग में कैसे फिल करनी है क्रीम, बिल्कुल सही तरीका, वो उसकी शॉर्ट आ चुकी है, वो मैंने शॉर्ट में बताया, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती, फिर आप लोग बोलते कि मंजू आपने वीडियो बहुत लंबी बना दी, तो इसलिए वो शॉर्ट देख लीजिएगा आप लोग, शॉर्ट आ चुकी है ऑलरेडी। तो बहुत ही आसानी से क्रीम आपकी उसमें भरी जाती है और ये देखिए, ये हम क्या कर रहे हैं, गनाश डाल रहे हैं खूब ढेर सारा। मैंने ग्लास में भर के रखा है गनाश और गनाश को छान लेना। आप मैंने भी छाना है, आप भी छान लेना। तो देखिए सेकंड लेयर पे भी मैंने चोको चिप्स डाले हैं और मैं लेयर बाय लेयर दिखा रही हूँ किस लिए, ताकि नए नए जो लोग जुड़ते हैं हमसे, जो हमारी फैमिली बढ़ते जा रही है, नए नए लोग जो जुड़ रहे हैं हम हमारे साथ, उनको भी आना चाहिए अच्छे से। बिल्कुल आसान ईजी तरीका, बिल्कुल आसान तरीका, मतलब कोई ताम झाम नहीं फालतू के। ये देखिए चम्मच से ही मैं इसको मॉइस्ट कर रही हूँ, ऐसा भी नहीं मैं कुछ अलग से कुछ कर रही हूँ। तो बहुत जल्दी हो जाता है, फटाफट हो जाता है। और ये जो डेली बनाने लगते हैं तो उनको तो ये बिल्कुल बहुत ही आसान काम लगता है। तो ये यहाँ पे भी हमने क्रीम अच्छे से फैलाई और साथ के साथ देखिए मैं साइड को भी बिल्कुल कवर करते जा रही हूँ ताकि बिल्कुल अच्छे से हमारा केक कवर भी हो जाए साथ के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे भी हमने क्रीम लगा दी है और साइड में भी पूरा अच्छे से कवर कर लिया है। और अभी क्या करेंगे हम, बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे, क्योंकि अभी भाई केक को फिनिशिंग देनी है तभी तो इसके ऊपर कुछ जो डिज़ाइंस वगैरह भी बनेंगे ना, वो भी तो सब बनाने ही होते हैं ना। तो साइड में भी आप साथ के साथ फिनिशिंग देते रहना। मैं बिल्कुल देखिए डिटेल्स में दिखा रही हूँ कि आप दूसरा एक और पैलेट नाइफ लेना और उस पर जितनी एक्स्ट्रा क्रीम होती है उसी पे लगा के वो उसमें वापस लग जाती है। लेकिन क्या होता है, एक जगह कहीं ज़्यादा लग जाती है क्रीम तो उसको तब हम स्मूथ बनाते हैं ना तो वो अपने आप ही हट जाती है। तो उसको मतलब जैसे हमने पैलेट नाइफ को घुमाया तो वो अपने आप उसके साथ आ जाएगी जितनी एक्स्ट्रा क्रीम होगी, और फिर आप उसको अच्छे से लगा सकते हो। तो ये देखिए अभी क्या कर रहे हैं हम, ये फाइनल आइसिंग करने के बाद हम एक डिज़ाइन बना दे रहे हैं। ये कॉम पैटर्न है, तो ये देखिए ये हमने बना दिया है कॉम पैटर्न। और ये डिज़ाइंस वाले जो होते हैं ये आते हैं, तो आप लोग ले लेना, कोई ज़्यादा महंगे भी नहीं आते, सस्ते से ही आते हैं। मैंने भी ये जो केक मटेरियल शॉप है उधर से ही लिया था, और उधर से ही भी क्या, ये तो मेरे को फ्री में ही दे दिया था क्योंकि मैंने बहुत सारा सामान एक साथ परचेज़ किया था, तो वो भैया ने मुझे ऐसे ही दे दिया था। तो ये देखिए, ये जहाँ मुझे थोड़ा सा लगा कि वहाँ से क्रीम हटानी है तो हटा देते। तो ये मैं ग्लास से ही डाल रही हूँ, आप ये देख रहे हो ना, ग्लास से ही डाल रही हूँ, क्योंकि कस्टमर की क्या रिक्वायरमेंट थी ना, मेरे को बोला गया था कि chocolate cake चाहिए लेकिन क्रीम भी चाहिए, और आप चॉकलेट ऐसे डाल देना जैसे ऐसे ही फैला सी देते हैं ना चॉकलेट, वैसे ही कुछ कर देना, मतलब केक दिखने में ना बहुत ही प्यारा दिखना चाहिए, मतलब ऐसे वाला। बर्थडे था भाई और लोगों को बुला रखा था, तो क्यों नहीं ऐसा सब कोई चाहेगा कि हमारा मतलब केक भी अच्छा लगे, खाने में भी अच्छा हो, दिखने में भी अच्छा हो, है ना। तो हम भी चाहेंगे, आप भी चाहेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने क्यों इसको घुमाया है, ये घुमाने का मतलब है कि वो चॉकलेट हमारी फैल जाएगी। तो अभी जो मैं बता रही थी ना कि पाइपिंग बैग में देखिए कैसे हम कलर भरेंगे जिससे कि हमारे रोज़ में शेड आ जाए, जो इसके कॉर्नर पे एक वो शेड आती है ना, वो आ जाए जो उसके बॉर्डर पे। तो ये देखिए हमने एक साइड में जहाँ पे वो लाइन बनी हुई होती है ना, जहाँ पे अंदर वाला भाग है, उधर ही मैंने थोड़ा सा एक ड्रॉप जेल फूड कलर डाला है और ये देखिए उसको थोड़ा सा हाथ से फैलाया और ये देखो अभी मैं रोज़ बना के दिखा देती हूँ कैसा हमारा आएगा, तब आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो ये देखिए ऊपर ऊपर आ रहा है, ये देखो ऊपर ऊपर आ रहा है, नीचे नहीं आ रहा है। और ये रोज़ कैसे बना रही हूँ, बिल्कुल पेटल के ऊपर से पेटल ले रहे हैं हम, ये देखिए। और अगर आपको ऐसे फैला हुआ बनाना है तो आप अपनी तरफ झुकाना, नोजल की जो ऊपर वाली पतली नोब है जो लंबे वाली, उसको अपनी तरफ झुकाना, नहीं तो अंदर की तरफ झुकाना। और कैसे सेट करना है ये देखो, ये मैंने फोग से सेट कर रही हूँ और ये इससे मैंने इसके कॉर्नर से इसको जस्ट पुश किया है। एक और बना के दिखा देती हूँ, उसको बिल्कुल सामने से दिखा देती हूँ कि कैसे उसको सेट करना है। तो ये देखिए ये थोड़ा सा रोज़ मैं अलग तरीके से बना रही हूँ, आप ध्यान देना मेरे हाथ पे, मैं हाथ को हिलाते हिलाते बना रही हूँ इसको, ये दिख रहा है ना कैसे हिला रही हूँ। और इसका लुक बिल्कुल अलग आएगा। वो रोज़ है हमारा वो बिल्कुल अलग से लुक में है, क्योंकि जो इसकी लीफ है ना वो थोड़ी सी ऐसे कर्ल जैसे बनेंगे। और ये देखिए ये मैंने फोग यानी कि जो हमारी कांटे वाली चम्मच होती है मैगी खाने वाली, उसी से उठा रही हूँ। और ये देखिए ये सेट कर दिया। और अभी एक और भी चीज़ बताने वाली हूँ कि बगैर पाइपिंग बैग के लीफ कैसे बनाओगे आप लोग, वो भी बनाऊंगी, वो भी सिखाऊंगी, मतलब बनाऊंगी क्या सिखाऊंगी कैसे कट करना है पाइपिंग बैग को। तो इतनी ढेर सारी चीज़ें हैं आज के केक में होने वाली हैं, अभी तो बने रहिएगा। ज़्यादा लंबी भी वीडियो नहीं है, थोड़ी ही है, लेकिन आपको पूरा देखना पड़ेगा क्योंकि सीखना है तो भाई देखना तो पड़ेगा। तो ये देखिए ये हमने क्या किया है, रोजेस बना दिए हैं। ये हमारी एम वन नोजल थी, एम वन नोजल से थोड़े डिफरेंट टाइप के रोजेस बनाए हैं, प्रॉपर रोजेस नहीं बनाए हैं। और ये अभी है हमारी नूर सेवन, नूर सेवन से मैं बॉर्डर बना रही हूँ। और देखिए बॉर्डर मैं कैसे बना रही हूँ, राउंड राउंड ले लेके, छोटा छोटा राउंड ले लेके ऐसे बना रही हूँ। और देखो कितना प्यारा लुक आया है देखने में बॉर्डर का, बिल्कुल अलग से दिख रहा है। और ऊपर भी हम ऊपर बिल्कुल अलग बनाएंगे। ऊपर वाला ये देखिए एक बार उधर से घुमाया, एक बार उधर से घुमाया। तो अभी ये देखिए चलिए काट लेते हैं हम। ये क्या काट रहे हैं पता है ना आपको, लीफ बनाने की तैयारी कर रहे हैं हम यहाँ पे, और हम पाइपिंग बैग में ही सीधा कट मार रहे हैं। तो ये देखो ये मैंने कट मारा और ये ऐसा कटा है, दिख रहा है ना आप लोगों को। और अभी इसमें मैंने क्रीम फिल की है, तो जो वो कट मारा था ना उस नोब को ऊपर की तरफ उठाएंगे और फिर ये देखिए, ये देखिए।
ये हमारी लीफ आप छोटी बनाएंगे छोटी बन जाएंगी, बड़ी बनाएंगे बड़ी बन जाएगी। ये आप पे डिपेंड करना है कि आपको लीफ कैसी बनानी है। बाकी कट कैसे करना है वो मैंने आपको सिखा दिया। और अभी और भी बाकी है, जाना मत वीडियो को छोड़ के, क्योंकि लावा कप केक भी बनने वाले हैं अभी, वो भी दिखाऊंगी। तो पहले थोड़ा सा केक को डेकोरेट कर देते हैं। तो ये देखिए, ये हमने जहाँ जहाँ ज़रूरत लगी वहाँ वहाँ लीफ लगा दी हैं। और चलिए अभी बना लेते हैं कप केक। तो ये देखिए कप केक मैंने बेक कर लिए हैं और अब इसमें मैं कैविटी बना रही हूँ, होल कर रही हूँ। और ये होल मैं किससे कर रही हूँ, नोजल से। और ऐसे निकालने से नहीं निकलेगा तो टूथपिक से उसको थोड़ा सा पुश करना और वो निकल जाएगी। और उनको बिल्कुल प्रॉपर रखना है भाई, क्योंकि इनकी वापस से ज़रूरत पड़ने वाली है। ये जो हमने ये निकाले हैं ना ये टुकड़े से, इनकी वापस से ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए अभी दिखाती हूँ मैं कैसे हमने किया है। ये देखो होल बना लिए ना अच्छे खासे। अभी इसमें कैसे मतलब लावा निकलेगा वही समझ रहे होगे आप लोग। तो ये देखिए मैंने ढेर सारी चॉकलेट भरी है इसमें, एक एक स्पून से थोड़ा ज़्यादा ही चॉकलेट इसमें आ रही है, तो वो सारी मैं फुल भर देती हूँ इनको। और इनको जो इनके ढक्कन निकाले ना हमने, ढक्कन मतलब इनको वापस से डाल देते हैं, ढक्कन ही बोलेंगे ना अब तो भाई, जो कैविटी हमने खाली की थी उसको वापस से लगा देते हैं। और ये देखिए एम वन नोजल से मैं इसमें रोजेज़ बना दे रही हूँ। और ये देखिए कितने प्यारे और बड़े-बड़े रोजेज़ बन के हमारे तैयार हो रहे हैं। और इस पर फिर डाल दूँगी मैं स्प्रिंकल्स और ये हमारे तीन कप केक भी रेडी हो जाएंगे। ये देखिए तब पता है इन कप केक को खाते हैं ना, तब इसमें से वो जो चॉकलेट ऐसे गिरती है ना, लगता है कि लावा निकल रहा है। और ये देखिए स्प्रिंकल्स डाल दिए तो अभी इनका लुक और भी ज़्यादा बढ़ गया। और ये बिल्कुल वाइट क्रीम नहीं है, इसमें थोड़ा सा मैंने गनाश ऐड किया था और ये थोड़ा सा चॉकलेटी क्रीम तैयार हो गई थी हमारी। ये देखिए चलिए आ जाते हैं वापस से केक के फाइनल लुक पे। और ये हमारे केक का फाइनल लुक है जो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। और नाम वगैरह सब लिख दिया है। और ये देखिए, तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। काम के लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा।